Hi guys, welcome back to my channel, my name is Priya Dukra and I'm back again with another video आज किस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर रही हूँ, एक Amazon की तरफ से AWS Builder Online Series प्रेजन की जा रही है जो कि स्टार्ट होने वाली है 21st January को So, आज हम देखेंगे कि वो सीरीज किस तरह की Online Event है, क्या क्या चीज़ें आपको वहाँ पे सीखने को मिल सकती है Certificate आपको किस तरह का मिलेगा और कैसे आप इसमें Participate कर सकते हैं वो सारी चीज़ें मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ So, without wasting any time, let's start the video If you are new to my channel, then please go and subscribe to it And don't forget to hit the bell icon so that you never miss an update Also, I am active on my Telegram channel and my WhatsApp group So, if you want to ask me anything related to free courses, certification or anything related to your career Then you can join me there Now, let's see Amazon EWS की तरफ से जो आपको EWS Builder Online Series present की जारी है So, आप देख सकते हैं, इसका लिंक मैं आपके लिए दिस्रिप्शन में प्रोवाइट कर दूँगी वहाँ से आप डिरेक्ली इसको एक्सेस कर सकते हैं यहाँ पर लिखा गया है Jump Start Your Cloud Journey with AWS यहाँ पर आपको Cloud Security के बारे में सिखाया जाएगा जितनी भी Trending Technologies है, DevOps के बारे में सिखाया जाएगा और यहाँ पर आपको किस तरह से आप AWS की Services यूज़ कर सकते हैं वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर इस सेशन में सिखाया जाने वाली है Events के Highlights के अगर मैं बात करूँ तो नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके पास 10 Sessions बताएगे हैं 10 Plus Sessions अल्रेडी हो चुके हैं इनके Technical Demo's आपको Provide किया जाते हैं और इन Sessions को अटेंड करके You get a Certificate of Completion अब क्यों अटेंड करना चाहिए और कौन इसको अटेंड कर सकते हैं इसको अटेंड करने के बाद आपको एक तो इस चीज़ की Understanding मिल पाएगी कि किस तरह से आप Web और Mobile Applications को Develop कर सकते हैं कैसे आप AWS Services को Use कर सकते हैं और कैसे आपको Cloud Security के बार में जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि जो चीज़ें आपको यहाँ पे सिखाई जाने वाली है वो इनके Main Points है अब किनको यह Attend करनी चाहिए तो मैं वो बोलूँगी कि जो भी लोग है जाए वो Working Professional है Students है और जो भी लोग जिनको इन सारी Services में इंटरस्ट है तो वो इस Session को Attend कर सकते है अब बात करते हैं कि Session के Timing के रहने वाली है तो यह Session different countries में होने वाला है Australia में भी होगा New Zealand में भी होने वाला है India, Sri Lanka, Korea आप यहाँ पे देख सकते हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं Timing 1 की 6 o'clock है and timing 2 10.30 है and timing 3 आपका 3.30 रहने वाला IPM तो यह timing आप यहाँ पे note कर सकते हैं Agenda की अगर में बात करूं तो track wise यहाँ पे system रहता है track 1 और track 2 क्या है आपका तो यहाँ पे आपको बताया गया है कि कितने कितने minutes का आपका कौन-कौन सा topic जो है वो discuss होने वाला है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं session की description की अगर मैं बात करूं तो वो भी यहाँ पे लिखी गई है कि track 1 में particular topic जो आपका उसमें क्या-क्या और चीज़ने जिखाए जाने वाली है तो वो यहाँ पे बहुत अच्छे से explain किया गया है तो वो भी आप यहाँ पे पढ़ सकते है last में आपके पास यहाँ पे FAQ section रहेगा जहाँ पे आपको कोई भी question होगा इस series से related वो आप यहाँ पे देख सकते हैं क्या होता है AWS Builder Online Series क्यों attend करना चाहिए आपको कैसे आपको certificate मिल सकता है sessions कौन कौन सी language में available है कोई price तो नहीं देना पड़ता है आपको बढ़ यह मैं आपको बता देती हूँ यहाँ पे कोई price भी करने की ज़रूरत नहीं है absolutely free of cost आपके लिए यह जो है वो session रखा गया है अब बात करते हैं कि कैसे हम इसके लिए apply कर सकते हैं सो सबसे पहले top पे जाएंगे आपको पास यहाँ पे register now का button दिया गया था यहाँ पे just आपको click करना है जैसे आप यहाँ पे click करेंगे आप यहाँ पे देख सकते हैं please enter your contact information आपसे जो information पूछी जा रही है that is your first name, your last name, your country, region, your city, your postal code, your pin code और आपका phone number उसके बाद आपके पास यहाँ पे आपका interest पूछा गया है कि आप business type है या personal है mostly अगर students है तो आप personal रखिये मैं सभी को बोलूँगी कि आप personal ही अपना रख सकते हैं यहाँ से आपका वना company name बगएरा पूछा जाता है so यह चीज़े आप यहाँ पे देख सकते हैं कि job title, company name, industry, company type, company size, level of AWS usage और आपका case यहाँ पे पूछा गया है then आपके यहाँ पे username, password जो भी आप रखना चाते है वो आपको यहाँ पे रखके, verify करके आप यहाँ से register कर सकते है so जलिए एक बार मैं आपके सामने ही register करके आपको दिखा देती हूँ फिर उसके बाद हम देखेगे कि next process हमारे पास क्या आता है so आप दीख सकते हैं मैंने registration यहाँ पे कर ली है almost done हो चुका है check your inbox for email verification to complete your AWS builder online series तो हम चलते हैं अपने email section पे वहाँ पे हमें इस registration को confirm करना होगा तो जैसे आप यहाँ पे जाएंगे अपनी email में verify का option दिया गया है बस आपको यहाँ पे अपना verify करना है और verify करने के बाद आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे जो है your registration has been confirmed का option आजाएगा so इस तरह से आप क्या कर सकते हैं आपनी registration complete कर सकते हैं इस session के लिए apply कर सकते हैं एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूंगी कि जब भी आपका यह session start होने वाला है जो कि 21st of January है so उससे एक तो दिन पहले आपको mail आजाएगी with session link and everything you need to attend the session और आपको यहाँ पे जैसे ही आप इस session को complete कर लेते हैं सारी videos वगरा watch कर लेते हैं उसके बाद आपको certification यहाँ पे within one or two weeks जो है वो आपको mail कर दिया जाता है जिस भी mail ID से आपने आपर registration की होगी so यह रही इस event के बारे में सारी details I hope आपको सारी चीज़े clear हो गई होगी अगर in case आगर आपको कोई चीज़ नहीं समझ आई है तो आप मुझे comment section में बता सकते हैं या तो फिर अगर आपको इस online series से related कोई problem है या किस तरह से attend करना चाहिए one to one guidance चाहिए तो आप मुझे telegram channel पे या मेरे whatsapp group पे join कर सकते हैं वहाँ पे आप जानते हैं हर एक video की आपको सबसे पहले update मिलती है और आपको free courses, free online certification किस तरह से लेनी है उससे related help और support आपको माँ पे बल जाती है सो आज की वीडियो में बस इतना ही that's it for today thank you so much have a good day